आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में क्या है कि मैंने आपको a tangent to y square equals to 7x is equally inclined with the coordinate axis, then the area of triangle formed by the tangent with the coordinate axis is, ठीक है। तो आपको पैराबोला की इक्वेशन गिवन है, इस पैराबोला कर्व से आपने एक tangent ड्रॉ करी जो कि इक्वली इंक्लाइंड थी विद co-ordinate axis. तो co-ordinate axis से इक्वली इंक्लाइंड थी और उसने एक ट्रायंगल फॉर्म किया अपने एक्सिस के साथ, tangent ने एक्सिस के साथ, तो उस ट्रायंगल का आपको एरिया बताना है और ये चार ऑप्शन गिवन है, ठीक है। देखो कैसे करेंगे हम। सबसे पहले अपनी एक्सिस ड्रॉ कर लेते हैं हम, ठीक है। ये होगी अपनी co-ordinate axis मेरी। अब देखो अपनी tangent ड्रॉ कर लेता हूँ मैं, जो इस एक्सिस से मेरी, देखो यहाँ पर वाई एक्सिस है, ये, ये एक्स एक्सिस है अपनी, और y square equal to seven x parabola मेरा किस टाइप का, ठीक है। तो ये हो गया अपने ऐसे parabola y square equal to seven x और ये हो गया अपनी tangent, ठीक है, इस पैराबोला की। देखो अभी tangent अपनी इक्वली इंक्लाइंड है co-ordinate, co-ordinate axis के साथ, तो यहाँ पर मतलब ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है एक्सिस के साथ, तो जो ये वाला ट्रायंगल बन रहा है अपना, ये जो ट्रायंगल बन रहा है tangent के साथ और एक्सिस के साथ, इसका आपको एरिया बताना है इसका, ठीक है, इस वाले ट्रायंगल का। तो आपको ये वाला पॉइंट चाहिए अपने ट्रायंगल का एरिया बताने के लिए, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स चाहिए। और आपको पता है कि इक्वली इंक्लाइंड है co-ordinate axis के साथ, तो इसकी स्लोप अपनी वन के इक्वल हो जाएगी अपनी, ठीक है। अब देखो हम क्या कर सकते हैं ऐसे, आपको tangent की इक्वेशन पता है, स्लोप कर्व की इक्वेशन पता है, y square equation seven x, इसको डिफरेंशिएट करते हैं, वहाँ से आपको tangent की स्लोप पता लगेगी। तो ये हो जाएगा अपना टू वाई इंटू में d y by d x is equal to seven, ऐसे d y by d x की वैल्यू आ जाएगी सेवन अपॉन टू वाई के इक्वल, ठीक है। ये हो जाएगी अपनी tangent की स्लोप, तो स्लोप होगी tangent की अपनी सेवन अपॉन टू वाई, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एज्यूम कर लेता हूँ कि मेरा ये point x one y one पे, x one comma y one पे अपना मीट करे अपने tangent कर्व के साथ, तो यानी ये मेरी d y by d x की value at x one comma y one इस पॉइंट पे क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी seven upon two y one, ठीक है। ये होगी मेरी seven upon two y one, ये होगी स्लोप अपनी tangent की, ठीक है। और देखो हमको पता है कि जैसे कि tangent अपनी इक्वली इंक्लाइंड है co-ordinate axis के साथ, तो उसकी स्लोप अपनी वन के इक्वल होनी चाहिए, तो seven upon two y one ये मेरा वन के इक्वल होगा स्लोप अपनी, तो यहाँ से वाई वन की वैल्यू आ जाएगी अपनी, वो हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा two y one equals to seven, that's implies y one is equals to seven by two, तो ये आ जाएगी वाई वन की वैल्यू सेवन बाई टू के इक्वल अपनी। अब ये वाई वन की वैल्यू अगर मैं पुट कर दूँ अपनी कर्व की क्वेश्चन में, तो वहाँ से एक्स वन पता लग जाएगा मुझे, एक्स वन कितना हो जाएगा, वो है y square by seven, y one square by seven, तो यानी अगर इसमें पुट कर रहा हूँ यहाँ पर वैल्यू में सेवन बाई टू का होल स्क्वायर अपॉन सेवन, तो यहाँ से वैल्यू आ रही है सेवन बाई फोर के इक्वल, ये आ गया एक्स वन। तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आ गया अपना seven by four comma seven by two, ये आ गया अपना इस पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट अपना tangent का कर्व के साथ, ठीक है। तो अब इक्वेशन क्या हो जाएगी अपनी tangent की, वाई माइनस, देखो अच्छा अपनी कर्व की, हमारी कर्व की tangent की इक्वेशन क्या होती है अपनी, जो पैराबोला के लिए हम लाइक पैराबोला पे जो मीट करती है उसकी अपनी इक्वेशन रहती है tangent की, वाई इंटू में y one is equals to two a into में एक्स प्लस एक्स वन, ठीक है। ये होती है इक्वेशन अपनी tangent की, जब भी अपना पैराबोला पे वो मीट करती है किसी x one y one point के ऊपर, और ये x one y one point है तो वाई इंटू में वाई वन की वैल्यू अपनी है seven by two is equal to two a. अब देखो यहाँ पर y square equal to seven x थी और पैराबोला की जनरल इक्वेशन होती है y square equal to four a x, तो four a equal to seven है तो टू ए की वैल्यू हो जाएगी सेवन बाई टू के इक्वल, यहाँ से आ जाएगा seven by two, x one की वैल्यू सेवन बाई फोर है, तो यहाँ से इक्वेशन क्या मिल जाएगी आपको, ये सेवन बाई टू से सेवन बाई टू मेरा कैंसिल आउट हो जाएगा and y is equal to x plus seven by four, ये आ गई आपकी tangent की इक्वेशन। देखो यार tangent की इक्वेशन ये आ गई, ठीक है। अब आपको ये वाले पॉइंट्स निकालने हैं। देखो ये वाई एक्सिस पे पॉइंट है, इस पर अपने एक्स जीरो होगा तो यहाँ पर एक्स वैल्यू जीरो पुट करूँगा तो वाई कोऑर्डिनेट मिल जाएगा। जब एक्स जीरो पुट कर रहा हूँ वाई की वैल्यू आ रही है सेवन बाई फोर, तो एक तो ये पॉइंट हो गया मेरा zero comma seven by four, और जब वाई की वैल्यू जीरो पुट करूँगा तो एक्स की वैल्यू आएगी minus seven by four when y is zero, तो दूसरा पॉइंट हो जाएगा minus seven by four comma zero, ये वाला पॉइंट आ गया मेरा minus seven by four comma zero, और ये वाला पॉइंट हो गया अपना zero comma seven by four के इक्वल, ठीक है। तो आपको दोनों पॉइंट कोऑर्डिनेट्स पता लगे अपने ट्रायंगल के वर्टिसेस, और ये अपना जीरो कॉमा जीरो है, तो हम क्या कर सकते हैं, area of triangle हम फाइंड आउट कर सकते हैं अपना, ठीक है। देखो ये लेंथ कितनी है अपनी, यहाँ पर लेंथ देखेंगे अपनी डिस्टेंस अपना, अगर इसको ध्यान से देखें हम ये, ये अपना सेवन बाई फोर यूनिट्स है अपना यहाँ से, और ऐसे ही अगर ये डिस्टेंस भी देखें अपना, ये भी अपना सेवन बाई फोर यूनिट्स है अपना वाई एक्सिस से, ठीक है। तो area of triangle यहाँ से निकल जाएगा अपना, एरिया हो जाएगा half into seven by four into seven by four which is forty nine by thirty two square unit, ठीक है। ये हो जाएगा अपना four into four sixteen into two thirty two, तो यानी ये हो जाएगा मेरा required area forty nine by thirty two square unit. Okay, thank you friends.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।